इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास कोई भी ब्रांड की एंड्रॉयड टीवी है और उसमें आप ब्लूटूथ डिवाइस कनेक्ट करने जा रहे होंगे, या तो अपना रिमोट कनेक्ट करने जा रहे होंगे, या फिर मोबाइल फ़ोन, हेडफोन कुछ भी कनेक्ट करने जा रहे होंगे, तो यहाँ पर कनेक्शन प्रॉब्लम आ रही होगी और कनेक्ट नहीं हो रहा होगा। तो यहाँ पर मैं आपको प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताऊंगा, वीडियो ध्यान से देखते रहिए। सबसे पहले आप यहाँ से पूरी तरीके से बाहर आ जाएं। अब आपको क्या करना है, ध्यान से देखिए, सेटिंग्स में आप चले जाएं, टीवी की सेटिंग्स में आप चले जाएं रिमोट की मदद से। अब यहां पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा ऐप्स का, तो इस पर चले जाएं। नीचे की तरफ आएं, आपको यहां पर सी ऑल ऐप्स का ऑप्शन दिखाई देगा, इसे ओपन कर लें। अब आपको और नीचे आना है, नीचे दिखाई देगा शो सिस्टम ऐप्स, इस पे क्लिक कर लें तो आपको सिस्टम ऐप्स नजर आ जाएंगी ये सारी। तो आपको यहां पर ढूंढना है ब्लूटूथ, ये एप्लीकेशन ढूंढना है ब्लूटूथ की। ओके, इस पर क्लिक करें। सबसे पहले इसे फोर्स स्टॉप कर दें। ओके, इसके बाद यहां पर आप क्लियर डेटा के ऑप्शन पर आएं, इस पर क्लिक करें और ओके कर दें। ठीक है, क्लियर डेटा हो जाएगा। अब यहां से बाहर निकल जाएं। ठीक है, अब देखिए आपको क्या करना है। यहां पर पूरी तरीके से बाहर आने के बाद या तो आप अपने रिमोट के पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करें, देर तक प्रेस करें, तो यहां पर पावर ऑफ का ऑप्शन आ जाएगा। यहां से आप शट डाउन कर दें, या आप डायरेक्ट अपने बटन से, टीवी के बटन से प्लग निकाल के आप उसे पावर ऑफ कर दें, यानी रीस्टार्ट कर दें। ठीक है, और उसे फिर वापस से आप ऑन करें। आपको वापस से ऑन भी करना है, तो ये ऑन हो रही है, थोड़ा सा वेट कर लें। तो ये ऑन हो चुकी है, आप यहां पर देख सकते हैं। अब इसके बाद यहां पर आपको देखिए टीवी की सेटिंग्स में आ जाना है, वापस से सेटिंग्स में ओपन कर लें। नीचे की तरफ बिल्कुल नीचे रिमोट एंड एसेसरीज में आ जाएं और अब आपको यहां पर ऐड एसेसरी पे क्लिक करना है। तो आपको मैं यहां पर अपना मो-, मोबाइल फोन कनेक्ट करके दिखा दे रहा हूं टीवी से। आप किसी भी ब्लूटूथ डिवाइस को कनेक्ट कर सकते हैं सेम तरीके से। तो यहां पर आप ध्यान से देखिए, मैंने ब्लूटूथ ऑन कर दिया है। तो अवेलेबल डिवाइस में देखिए, मैंने ये सर्चिंग का ऑन किया तो यहाँ पर स्कैनिंग का मुझे ऑप्शन मिल गया, ये अवेलेबल डिवाइस है। तो ये मेरी आबिद टीवी आपको दिख रहा है, तो इस पे मैंने क्लिक किया तो यहाँ पर पेयरिंग का ऑप्शन आ गया। अब ये ऑप्शन मुझे टीवी में भी आ जाएगा कुछ सेकंड्स में। देख सकते हैं आप, पेयरिंग का ऑप्शन टीवी में भी आ गया है। तो पहले यहाँ पर पैर पे क्लिक करें, ठीक है, ये काम हो गया। अब टीवी में भी अपनी रिमोट की मदद से यहाँ पर आप पेयरिंग कर लें, ठीक है। कैंसिल ना करना, पेयरिंग पे क्लिक करके ओके कर देना, तो ये पेयर हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से बाहर निकले तो आप देखेंगे कि आपका जो डिवाइस है वो पेयर हो चुका है, कनेक्ट हो चुका है, ये रहा, ठीक है। फ़ोन देखिए यहाँ पर कनेक्ट हो चुका है। इसी तरीके से आप किसी भी डिवाइस को कनेक्ट कर सकते हैं। और आपको एक बात बता दूं, अगर आप अपना रिमोट पेयर करना चाहते हैं तो यहाँ पर मैं आपको एक बात बताता हूँ, आप ऐड एसेसरी में जाएंगे तो ये वन प्लस की टीवी है। तो अगर आपको रिमोट को पेयरिंग मोड में डालना है, क्योंकि रिमोट के अंदर भी ब्लूटूथ होता है, तो पेयरिंग मोड में डालने के लिए आपको होम प्लस लेफ्ट बटन दबाना पड़ेगा। अगर आपके पास वन प्लस का रिमोट है तो ये है, ये रहा होम बटन और ये रहा लेफ्ट बटन। इन दोनों बटन को देर तक प्रेस करना है तो सामने पेयरिंग का ऑप्शन आ जाएगा। और अगर आपके पास कोई और ब्रांड की टीवी है तो इसी जगह पर कुछ और तरीका लिखा होगा, आप देख लेना और उस तरीके से आप कनेक्ट कर लेना। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब जरूर कर दें।